हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अब शायद काफ़ी खुश हो रहे होंगे और का कुछ राहत की सांस आप लोगों ने ली होगी। तो मैं आपको बता देता हूं, mamta sharma जी जिन्होंने कोर्ट में PIL फाइल करी थी बोर्ड को कैंसलेशन को लेकर के, तो उनकी तरफ से आज हियरिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने ट्वीट करके बताया है, a good hearing, honourable bench directed the respondent to place on record their decision and good reason if they deviate from the last year's notification. ठीक है, तो ये लाइन का मतलब क्या है आप पहले इसको ध्यान से समझ लीजिए। जो आदरणीय जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है उसने सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि जो रिस्पोंडेंट है, मतलब केस फाइल करा गया था mamta sharma और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की तरफ से, और जो रिस्पोंडेंट हुआ मतलब CBSE, तो CBSE की तरफ से जो लोग डिफेंड कर रहे थे उन लोगों को अपना decision कंसिडर करना पड़ेगा और अगर वो डिविएट करते हैं लास्ट ईयर के नोटिफिकेशन से, मतलब पिछले साल जो एग्जाम कैंसिल करे थे किस परिस्थिति में कैंसिल करे गए हैं, क्या नंबर ऑफ केसेस थे, क्या रीजन दिया गया था, अगर इससे वो डिविएट कर रहे हैं तो बहुत सॉलिड उनको रीजंस, बहुत सॉलिड ग्राउंड उसका देना पड़ेगा। आगे एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, positive news for all for all of us, Honourable Apex Court of India asks the respondent CBSE Attorney General of India in the PIL to come up with a decision by Thursday. तो देखिए, जो पहली जून को decision आने वाला था वो शायद अभी पहली जून को नहीं आएगा, और अगर आता है तो फिलहाल मैं नहीं कहूंगा कि आएगा। अगर थर्सडे तक का टाइम दिया है, हो सकता है पहले आ जाए, लेकिन थर्सडे को, बाय थर्सडे यहां बोला जा रहा है, तो बाय थर्सडे इनको डिक्लेयर करना पड़ेगा, इनको बताना पड़ेगा कि क्या है। And court also told to consider last year decision, मतलब पिछले साल जो decision लिया गया था उस चीज को कंसिडर करना बहुत जरूरी है। ठीक है, और आगे ये पिछले साल क्या decision हुआ था सबको पता है कि क्या decision लिया गया था, किस परिस्थिति किस सर्कमस्टांसेस में लिया गया था। And deviation must have strong reason. देखिए ये एक लाइन है, ये कोर्ट की लाइन है, मैं आपको बताता हूं कि अगर किसी भी तरीके से आप इस मुद्दे से हटते हैं, डिविएट करते हैं, मतलब एग्जाम कंडक्ट कराने के उस पे आ जाते हैं, ठीक, लाइन को समझने की कोशिश करिएगा, कोर्ट की लाइंस ऐसी ही होती हैं। मतलब आपको पिछले साल का decision जो आपने लिया था उसको कंसिडर करना है, लेकिन अगर आप डिविएट कर रहे हैं तो you should have a very strong reason, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग रीजन होना चाहिए आपके पास। अभी भी क्लियर नहीं करा है।
मैं समझता हूं ये बहुत ही ज्यादा इरिटेटिंग कंडीशन है कि क्लियर नहीं हो रहा है। ये सिर्फ लाइन है, do not deviate from your old the last, take in consideration your previous previous year's decision, and if you are deviating from that decision make sure you have a very strong reason. So final decision is still awaited. हमें फिर भी अभी कुछ दिन, आज मंडे है, थर्टी फर्स्ट है, और कल वैसे फाइनल आना था, हो सकता है शायद कल ही डिक्लेयर कर दिया जाए। अगर कुछ होता है तो मैं आपसे अपडेट करूंगा। मैं अभी एक्चुअली क्लास ले रहा था, उसी के बीच में ये आया, तो मैंने कहा आप लोगों से ये चीज़ शेयर कर देता हूं। एंड इससे जुड़ा अगर और भी आगे की कोई चीज़ आती, कोई अपडेट आता है, तो मैं आप लोगों के साथ लगातार शेयर करता रहूंगा। मेरा शेड्यूल वैसे बहुत बिजी है, but I will try and come live और हम लोग डायरेक्ट इंटरेक्शन करेंगे। हो सकता है maybe in the second half या इवनिंग में हम लोग लाइव ऑफ करके सारी चीजें डिस्कस करेंगे। आप क्या चाहते हैं, आपके क्या विचार हैं, मैं लाइव आऊं, क्या डिस्कस करना चाहते हैं, प्लीज कमेंट करके बताइए। तो हम लोग जल्द ही मिलेंगे। So that's it for just now, stay safe, bye bye.